Hello students, welcome to MOS classes. आज हम सेवेंथ क्लास हिस्ट्री NCERT के chapter number four the Mughal empire के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में हमसे कहा गया है मैच द फॉलोइंग. तो हमने यहाँ पर डायरेक्ट आपके लिए ये आंसर लिख दिए हैं। मनसब के साथ आप लिखेंगे रैंक, क्योंकि मनसब का मतलब होता है रैंक। मंगोल को किसके साथ रिलेट करेंगे? उज़्बेक के साथ। तो मंगोल के साथ आप क्या लिखेंगे? उज़्बेक। सिसोदिया राजपूत के साथ आप लिखेंगे मेवाड़। राठौर राजपूत के साथ आप लिखेंगे मारवाड़। नूर जहां के साथ आप लिखेंगे जहांगीर। और सूबेदार के साथ आप लिखेंगे गवर्नर। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपनी सभी वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप हमारी सभी वीडियोस को देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कहा गया है फिल इन द ब्लैंक्स, और ए पार्ट में हमें दिया गया है the capital of Mirza Hakim Akbar's half brother was dash. तो यहाँ डैश में आप लिखेंगे काबुल। इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अकबर का जो सौतेला भाई था जिसका नाम मिर्जा हाकिम था, उसकी कैपिटल का नाम हमें यहाँ पर बताना था। तो मिर्जा हाकिम की कैपिटल का नाम था काबुल। इसके बाद बी पार्ट में हमें दिया गया है the five Deccan Sultanate were Berar, Khandesh, Ahmednagar, dash and dash. तो यहाँ पर आप लिखेंगे बीजापुर और यहाँ पर आप लिखेंगे गोलकोंडा। तो यहाँ पर पांच डेक्कन सल्तनत में से तीन नाम हमें दिए गए थे, ये दो नाम यहाँ पर हम लिख देंगे। सी पार्ट में हमें दिया गया है if Jat determined a mansabdar's rank and salary, Sawar indicated his dash. तो यहाँ पर आप लिखेंगे कैवलरी मैन। इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जात की वजह से मनसबदार की रैंक और उसकी सैलरी डिसाइड होती थी। तो सवार किस चीज़ को इंडिकेट करते थे, किस चीज़ को दिखाते थे? तो सवार इंडिकेट करते थे घुड़सवारों को। कैवलरी मैन का मतलब होता है घुड़सवार। इसके बाद डी पार्ट में हमें दिया गया है Abul Fazl Akbar's friend and counsellor helped him frame the idea of dash so that he could govern a society composed of many religions, cultures and castes.
इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अकबर का एक दोस्त और सलाहकार था अबुल फजल। उसने अकबर को ये आइडिया दिया कि वो सुलह ई कुल बनाए, यानी एक व्यवस्था थी, एक सिस्टम था। तो यहाँ डैश में आप लिखेंगे सुलह ई कुल, जिसके द्वारा अकबर एक ऐसे समाज की स्थापना कर सके, एक ऐसी व्यवस्था बना सके जिसमें हर धर्म, हर जाति के लोगों को साथ लेकर चला जा सके। तो उस व्यवस्था का नाम था सुलह ई कुल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है What were the central provinces under the control of the Mughals यानी हमें उन सेंट्रल प्रोविंसेस के नाम बताने हैं जो मुगल्स के कंट्रोल में थे, मुगल्स के अधीन थे। तो सेंट्रल प्रोविंसेस हम कैसे समझ सकते हैं वो कौन कौन से राज्य थे जो मुगल्स के कंट्रोल में थे? तो इसके आंसर में हम लिखेंगे The central provinces under the control of the Mughals were Panipat, Lahore, Delhi, Agra, Mathura, Amber, Ajmer, Fatehpur Sikri, Chittor, Ranthambore and Allahabad. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है What were the relationships between the Mansabdar and the Jagir यानी कि मनसबदार और जागीर में क्या संबंध था, ये हमें बताना है। तो इसके आंसर में फर्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे Mansabdar were the nobles or the rank holders यानी जो मनसबदार होते थे, ये इनके पास एक गवर्नमेंट जॉब होती थी, एक गवर्नमेंट पोस्ट होती थी। They were not paid salaries इन्हें सैलरी नहीं दी जाती थी। Instead they were given the right to collect revenue from the land granted to them अब सैलरी की बजाय ये इनको पैसे कैसे मिलते थे? इनको जो ज़मीनें दी जाती थी, उन ज़मीनों के ऊपर ये दूसरों से टैक्स वसूल करते थे और उस टैक्स से ही इनकी कमाई होती थी। यानी कि इन मनसबदार को जो ज़मीनें दी जाती थी, लोग उन पर काम करते थे, खेती करते थे और उसके बदले में मनसबदार को रिवेन्यू देते थे, जिसे आप कह सकते हैं कि टैक्स देते थे। These lands were called Jagirs और ये जो ज़मीनें होती थी, जो मनसबदारों को दी जाती थी, इन्हीं ज़मीनों को जागीर कहा जाता था। इसके बाद सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे Often Mansabdars had to serve outside their Jagirs. Therefore the revenue from their Jagir was collected by their servants. यानी कि जो मनसबदार होते थे, उन्हें ज़्यादातर अपने जागीर से दूर ही रहना पड़ता था, उन्हें कहीं बाहर जगहों पर जाना पड़ता था, जिसकी वजह से उनका जो रिवेन्यू होता था ज़मीनों का, जो उनकी ज़मीनों के लिए टैक्स वसूला जाता था लोगों से, ये काम मनसबदार नहीं करते थे, बल्कि उनके सर्वेंट करते थे, क्योंकि मनसबदार तो ज़्यादातर समय बाहर ही रहते थे।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है what was the role of the zamindar in Mughal administration यानी कि ज़मींदारों का मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में क्या रोल होता था? तो इसके आंसर में फ़र्स्ट पॉइंट में हम लिखेंगे the main responsibility of the zamindar in the Mughal administration was to collect taxes from peasants and submit the same to the central government's revenue department. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो ज़मींदार होते थे, ये किसानों से टैक्स वसूल करते थे और जो टैक्स ये वसूल करते थे, उस सारे टैक्स को, उस सारे पैसे को गवर्नमेंट का जो सेंट्रल रेवेन्यू डिपार्टमेंट होता था, उसमें जमा करा देते थे। और सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे therefore zamindars were intermediaries whether they were local headman of villages or powerful chieftains. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो ज़मींदार होते थे, ये गवर्नमेंट और किसानों के बीच में मीडिएटर्स का काम करते थे मध्यस्थ का काम करते थे और ये जो ज़मींदार होते थे, या तो ये गाँव का कोई प्रमुख व्यक्ति होता था या फिर कोई ताकतवर मुखिया होता था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे कहा गया है how are the debates with religious scholars important in the formation of Akbar's ideas on governance इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अकबर धार्मिक विद्वानों के साथ चर्चा करता था अपनी गवर्नेंस के आइडियाज़ के लिए, यानी कि सरकार कैसे चलानी है, सबको कैसे साथ लेकर चलना है, क्या सिस्टम बनाना है। इसके लिए अकबर रिलीजियस स्कॉलर्स के साथ, धार्मिक विद्वानों के साथ चर्चा करता था। और हमें यह बताना है कि ये जो चर्चा होती थी अकबर की धार्मिक विद्वानों के साथ, ये कितनी महत्वपूर्ण थी, कितनी इंपॉर्टेंट थी। तो इसके आंसर में फ़र्स्ट पॉइंट में हम लिखेंगे the debates with religious scholars made Akbar realise about the bigotry of religious scholars as the latter emphasised on rituals and dogmatic practices. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जब अकबर ने इन धार्मिक विद्वानों के साथ चर्चा की तो अकबर को पता चला कि ये जो धार्मिक विद्वान थे, ये अपनी मान्यताओं को लेकर, अपने धर्म को लेकर कितने कट्टर थे, यानी कि ये अपने धर्म में ही ज़्यादा जुड़े हुए थे, लोगों की भलाई से ज़्यादा नहीं जुड़े हुए थे।
सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे Disenchanted Akbar decided to work out new policy of governance in consultation with his trusted friend and counsellor Abul Fazl. यानी कि जब अकबर ने इन रिलीजियस स्कॉलर्स के साथ बात की तो उसके बाद अकबर का मन इनसे हट गया और अकबर ने ये डिसाइड किया कि वो जो अपनी गवर्नेंस की पॉलिसी बनाएगा, उसके बारे में उसने किससे सलाह ली, किससे उसने विचार विमर्श किया। अकबर का एक दोस्त था और उसका सहायक था, जिसका नाम था अबुल फजल। फिर अकबर ने गवर्नेंस कैसे चलानी है, इन सब बातों को लेकर अबुल फजल के साथ डिस्कशन किया। थर्ड पॉइंट में हम लिखेंगे Akbar also realized that their teachings created divisions and disharmony amongst his subjects. यानी कि जब अकबर ने धार्मिक विद्वानों से बात की तो उससे अकबर को यह एहसास हुआ कि इन धार्मिक विद्वानों की जो शिक्षा थी, वो समाज में, लोगों में डिवीज़न लेकर आती है, लोगों को बांटती है, एक दूसरे से दूर करती है और लोगों में नफरत फैलाती है। सब्जेक्ट्स यहाँ पर मतलब है प्रजा, यानी कि अकबर को ये पता चला कि इन विद्वानों के विचारों से, इनकी शिक्षाओं से प्रजा में जो समाज है, जो प्रजा है, वो बट जाती है और उनमें नफरत पैदा होती है। और फोर्थ पॉइंट में हम लिखेंगे as a result he propose the idea of Sulh e Kul, यानी कि universal peace that is religious tolerance. और तब अकबर ने एक नई व्यवस्था बनाई जिसका नाम था सुलह ई कुल, जिसका इंग्लिश में मतलब है यूनिवर्सल पीस, यानी कि रिलीजियस टॉलरेंस, यानी कि कोई किसी के धर्म को खराब नहीं कहेगा, सब एक दूसरे के धर्म की इज़्ज़त करेंगे। इस तरह की व्यवस्था अकबर ने बनाई। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे कहा गया है Why did the Mughals emphasize their Timurid and not their Mongol descent? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो मुगल्स थे वो तैमूर का वंशज कहलाना पसंद करते थे, लेकिन मुगल्स मंगोल का वंशज कहलाना पसंद नहीं करते थे। इसका क्या रीजन है ये हमें बताना है। तो इसके आंसर में फ़र्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे Mughals did not like to be called Mongol because of Genghis Khan's image as murderer of innumerable people. यहाँ पर गेंगिस खान को यहाँ पर हम चंगेज खान के नाम से भी जानते हैं। तो इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो मुगल्स थे वो खुद को मंगोल का वंशज कहलाना पसंद नहीं करते थे चंगेज खान की वजह से, क्योंकि चंगेज खान की जो इमेज बनी हुई थी लोगों के मन में वो एक मर्डरर की थी, एक कातिल की थी, क्योंकि उसने असंख्य लोगों को मरवा दिया था। इसलिए मुगल्स ये नहीं चाहते थे कि लोग उन्हें मंगोलों का वंशज कहें, क्योंकि जो चंगेज खान था वो एक मंगोल था।
और सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे also Uzbeks another Mongol tribe was a competitor of Mughals यानी ये जो उज़्बेक्स थे, ये भी मंगोलों की ही एक, उनका ही एक ट्राइब थी, उन्हीं का एक कबीला था और ये मुगल्स के विरोधी थे, उनके कॉम्पिटिटर थे। Therefore Mughals like to be associated with Timurid descent यही वजह थी कि जो मुगल्स थे, वो तैमूर का वंशज कहलाना पसंद करते थे, लेकिन मंगोल का वंशज कहलाना पसंद नहीं करते थे। क्वेश्चन नंबर एट में हमसे कहा गया है how important was the income from land revenue to the stability of the Mughal empire इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मुगल एम्पायर की स्टेबिलिटी के लिए, यानी मुगल एम्पायर को बनाए रखने के लिए, चलाने के लिए लैंड रिवेन्यू यानी कि ज़मीनों से जो टैक्स आता था, ज़मीनों का जो टैक्स आता था, उससे जो इनकम होती थी, इसका क्या महत्व था? तो इसके आंसर में फ़र्स्ट पॉइंट में हम लिखेंगे the income from the land revenue was the linchpin of the Mughal empire's economic system इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो लैंड रिवेन्यू था, यानी ज़मीनों से जो टैक्स आता था, ये जो इनकम होती थी, यही इनकम मुगल एम्पायर का जो इकोनॉमिक सिस्टम था, उसका आधार थी। यानी इसी इनकम की वजह से मुगल एम्पायर इकोनॉमिकली यानी आर्थिक रूप से मज़बूत था। और इसके सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे it was the most important source of income यानी जो लैंड रिवेन्यू था, ज़मीनों का जो टैक्स आता था, ये इनकम का सबसे इम्पोर्टेंट सोर्स था। Money thus collected collected was invested on building forts wars and for the welfare of subjects यानी कि ज़मीनों के जो टैक्स की इनकम आती थी, इसी इनकम से, इसी पैसे से किले बनाए जाते थे, युद्ध लड़े जाते थे और प्रजा की भलाई के काम भी इसी पैसे से किए जाते थे। थर्ड पॉइंट में हम लिखेंगे it was so important that for the proper calculation of land revenue Todarmal took ten years to carry out detailed research in land revenue accounts. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो ज़मीनों से जो टैक्स आता था, ये इतना ज़्यादा ज़रूरी काम था कि इसके लिए टोडरमल ने, जो कि अकबर के यहाँ पर एक अधिकारी था, उसने 10 साल लगाए और जो लैंड रिवेन्यू अकाउंट्स थे उनकी रिसर्च की, उनको अच्छे से पढ़ा और ये चेक किया कि किस तरीके से, बेहतर तरीके से जो लैंड है उससे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छा टैक्स वसूला जा सकता है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है why was it it important for the Mughals to recruit Mansabdars from diverse backgrounds and not just Turanis and Iranis इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मुगलों के लिए ये क्यों ज़रूरी था कि वो तुरानिस और ईरानिस के अलावा जो दूसरे बैकग्राउंड के लोग थे, उन्हें भी मनसबदार बनाते थे। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि मुगल्स तुरानीस और ईरानीस के अलावा दूसरे बैकग्राउंड के लोगों को भी मनसबदार बनाते थे और हमें यह बताना है कि वो ऐसा क्यों करते थे। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि तुरानीस का मतलब है तुर्की के लोग। तो इस बात के दो कारण थे जिसकी वजह से मुगल्स तुर्की के लोगों के अलावा और ईरानी लोगों के अलावा दूसरे लोगों को भी मनसबदार बनाते थे। तो पहला पॉइंट हम लिखेंगे, Mughals did not want Turanis and Iranis to come together and rebel against the emperor. यानी कि मुगल्स ये नहीं चाहते थे कि तुरानीस और ईरानीज एक साथ आ जाएँ और बादशाह के खिलाफ विद्रोह कर दें। सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे, Mughals also wanted to incorporate the subcontinental people of warrior classes to participate in the running of the Mansabdari system. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मुगल्स ये भी चाहते थे कि भारतीय उपमहाद्वीप के जो वॉरियर क्लासेस के जो लोग हैं, यानी जो सैनिक टाइप के लोग हैं, वे भी मनसबदारी सिस्टम को चलाने में सहयोग करें। Hence Mughals recruited from not only Turanis and Iranis classes but also from Rajputs, Sikhs, Marathas, Deccans, Afghanis and Indian Muslims. यह सिक्स में एस छोटा आया है, आप इस एस को भी कैपिटल लिखिएगा। इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मुगलों ने मनसबदारी के लिए तुरानियों के और ईरानियों के अलावा राजपूतों को, सिखों को, मराठों को, अफगानियों को और इंडियन मुस्लिम्स को भी नियुक्त करना, यानी कि उनको ये जो सरकारी पद होते थे, जो गवर्नमेंट पोस्ट होती थी, ये देना शुरू कर दिया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, like the Mughal empire, India today is also made up of many social and cultural units. Does this pose a challenge to national integration? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मुगल एम्पायर के समय की तरह आज के भारत में भी अलग अलग प्रकार के सामाजिक और अलग अलग संस्कृति के लोग रहते हैं। क्या इसकी वजह से जो राष्ट्रीय एकता है उसके उसके लिए कोई चैलेंज खड़ा होता है? क्या उसके लिए कोई चुनौती खड़ी होती है?
तो इसके आंसर में हम लिखेंगे no, the cultural and social diversity of India today does not pose a challenge to national integration because today we have a democratic republic government appointed by the common people of the land through elections. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि भारत में अलग-अलग समाज के लोग हैं, अलग-अलग संस्कृतियों के लोग हैं, लेकिन इस वजह से जो राष्ट्रीय एकता है उसको किसी तरह का भी चैलेंज नहीं है, क्योंकि भारत में डेमोक्रे डेमोक्रेटिक सरकार होती है, यानी कि एक जो प्रजातंत्र है वो चलता है। यहाँ पर रिपब्लिक गवर्नमेंट अपॉइंट की जाती है आम लोगों के द्वारा, यानी कि लोगों की चुनी हुई सरकार होती है और ये सरकार देश के ही लोग इलेक्शन के द्वारा चुनते हैं। तो भारत में अलग-अलग संस्कृति के लोगों का होना, अलग-अलग धर्म के लोगों का होना, अलग-अलग समाज के लोगों का होना, इससे राष्ट्रीय एकता को कोई खतरा नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 में हमसे कहा गया है peasants were vital for the economy of the Mughal empire, यानी जो किसान थे वो मुगल एम्पायर की इकोनॉमी के लिए बहुत ज़रूरी थे। Do you think that they are as important today? क्या आपको लगता है कि हमारे देश की इकोनॉमी के लिए आज भी किसान उतने ही इम्पोर्टेंट है? Has the gap in the income between the rich and the poor in India changed a great deal from the period of Mughals? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि क्या आपको ये लगता है कि मुगल के समय से अब तक, यानी आज के समय में जो इंडिया है उसमें अमीरों और गरीबों के बीच में जो गैप है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? तो इसके आंसर में फर्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे, in today's context peasants do hold an important place in the economy of India, यानी आज के समय में भी भारत की जो इकोनॉमी है उसमें किसानों का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है, योगदान है। But the other sectors of economy such as industries and services have made a vital place for themselves in the Indian economy. लेकिन अब समय के साथ जो किसान है, जो खेती है, उसके अलावा जो दूसरे सेक्टर्स हैं जैसे कि इंडस्ट्री सेक्टर और सर्विस सेक्टर, इन्होंने भी भारत की इकोनॉमी में अपना एक इम्पोर्टेंट, एक ज़रूरी स्थान बना लिया है। इनका भी रोल बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है खेती के साथ साथ। Therefore today's economy does not totally depend upon peasants. तो आज के समय में भारत की जो इकोनॉमी है वो मुगलों के समय की तरह पूरी तरह से खेती पर निर्भर नहीं है। अब अन्य इंडस्ट्रियाँ भी, जो अन्य इंडस्ट्रीज हैं जैसे कि यहाँ पर बताया गया है, जैसे कि इंडस्ट्रीज और सर्विस सेक्टर, इनका भी रोल कृषि के साथ, खेती के साथ बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है।
और सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे no the gap in the income between the rich and the poor in India has not changed a great deal from the period of the Mughals, but the incomes have highly increased compare to that period. यानी कि मुगलों के समय से लेकर अब तक अमीरों और गरीबों के बीच में जो गैप है, उसमें कोई खास फ़र्क नहीं आया है। बस एक फ़र्क यह आया है कि मुगलों के समय से लेकर अब तक का जो समय है, यानी अब जो इंडिया में समय चल रहा है, उसमें लोगों की जो इनकम है, वो उस ज़माने के मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.